इसे, इसे आप जीना कहते हो ना, थू है ऐसी जिनली पर, जहां लोग अपने अनुसाब रहना सके, नजर उठा के चलना सके, अपनी छोटी छोटी इक्षाओं के लिए किसी और की राजा मंदी पर निडवर रखे, अरे जहां इंसान की एक छोटी सी इक्षा किसी के एहम को इतना लग जाए, कि उसके जान पर बना है, उसे तुम जीना कहते हो, 75 साल होगे इस देश को आजाद हो, आज पूरे देश आजादी का अम्रित महाउत्सम मना रहा है, लेकिन आज भी कहीं किसी गाउं में लोग अपने बिया में एक भोला नहीं चड़ सकता, क्यों? क्योंकि किसी को एहम को चोट ना पहुँचे, बाबा साब भीम्राव अंबित्कर ने क्या इसी दिन के लिए सब इधान बनाए थे, अरे जब कानून हमें पूरा हक देता है, तो फिर आप से क्यों पूछे, सिर्फ नोकरी में आरक्षन देने से कुछ नहीं होता, अरे बड़े बड़े मंत्री अधिकारी जम मंदिल से वापस आते हैं, तो क्या मंदिल भूया जाता है? है इसलिए इसलिए जब तक समाज का सोच नहीं बदलेगा कुछ नहीं करें कि इंत इसके लिए हमें आज़ाना परेगा आ कि हमें बाबा साहब के दिये गए तलिकों को नहीं तो जीवन भर इसी करव नजर जुका करें पर जो कि हम से नहीं होगा था हमसे नहीं होगा हमसे नहीं होगा हर चाहिए